नमस्कार आज हमारे सामने तीन प्रास्ने पहला है मिश्र बिन को अनुचित बिन में बदलना दूसरा प्रास्ने अनुचित बिन को मिश्र बिन में बदलना और तीसरा प्रास्ने साधरन बिन को सरलकर बिन के रूप में लिखना तो शुरू करते हैं सबसे पहले मिश्र बिन को अनुचित बिन में बदलना संख्या है दो सई तीन बटे चार तो सबसे पहले ये चार है नीचे चार का पाड़ा यहां दो है दो बार बोलेंगे यहां जितनी संख्या होती है वो नीचे बारी संख्या का उतनी बार पाड़ा बोलते हैं तो चार का पाड़ा दो बार बोलेंगे और उपर जितना है उसको उसके अंदर जोडेंगे तो चार का पाड़ा दो बार बोला चार एकम चार चार दूनी आाठ आठ और तीन उपर है आठ और तीन होते है – नो, दस, इग्यारा तो ये बना इग्यारा और नीचे बटों में चार है तो फिर यहाँ वापस चार लिख दिया तो ये हमारी मिसर बिंद से अनुचित बिंद बनी है 11 बट्टे 4 मतलब 4 को 2 से गुणा किया और उपर 3 थे उसको जोड़ा तो 4 को 2 से गुणा किया 4 दूनी 8 और उपर 3 11 तो 11 और बट्टों में 4 है तो ये नीचे बट्टों में 4 लिख दिए अब दूसरा प्रस्न है हमारे पास 17 बट्टे 5 है उसको मिसर बिन में लिखना है तो ये यहां हम रफली करेंगे 17 बट्टों का मतलब होता है भाग 17 में 5 का भाग देना है तो 17 में ये 5 का भाग दिया 5 से कम 5 5 दूनी 10 5 तिया 15 5 और 20 तो 17 से जादर 5 तिया 15 अब 17 में से 15 गटा है फीचे रहेगे दो जो नीचे आए दो वो तो लिख दिया उपर बट्टाओं में ये लिख देंगे जो 5 है वो बट्टाओं में लिख दिया जो नीचे 2 थे वो तो उपर लिख दिये उपर 5 थे वो नीचे लिख दिये तो ये हो गया 3, 2, 5 तो 17 बटे 5 का हो गया 3, 2, 5 और हमारा तीसरा प्रस्न है 16 बटा 36 को सरल करना तो सबसे पहले देखेंगे इसमें 2 का बाग इसमें भी जा रहा है इसमें 2 का बाग गया 8 बार और इसमें 2 का बाग गया 18 बार अब दो का बाग इसमें भी जा रहा है, दो का बाग इसमें भी जा रहा है, तो दो का बाग दिया, इसमें गया, चार बार, और इसमें दो का बाग गया, नो बार, अब आगे इसमें दो का बाग जा रहा है, लेकिन इसमें नहीं जा रहा है, इसमें तीन का नहीं जा रहा है, इस परकार से ये तीनों परस्ण पूरे हुए पहले में मिसर बिन को सरल या अनुचित बिन में बदला दूसरा था अनुचित बिन को मिसर बिन में बदला तीसरा था बिन को सरल किया